और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना कटहल के द्वारा तैयार सब्जी जो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। थोड़ी सामग्री के द्वारा ये सब्जी बन जाती है। इस सीजन में इस तरह आप कटहल एक बार बनाएंगे तो बार बार मन करेगा। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं। कटहल के द्वारा तैयार सब्जी जिसके लिए बहुत थोड़ी सामग्री जो इस तरह की है। ये हमने 500 ग्राम कटहल लिया है जिसके द्वारा आज की सब्जी को बना के तैयार करेंगे और इसको अच्छी तरह से दो पानी से धुल के हमने साफ़ कर लिया है। साफ़ करने के बाद इसको कुकर में डाल के उबाल लेते हैं। इस तरह का देखिए छोटा कटहल, इसके द्वारा सब्जी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। पूरे कटहल को एक प्रेशर कुकर में हमने डाल दिया और डालने के बाद इसके अंदर लगभग एक लीटर तक पानी डाल दिया कि पूरा कटहल डूबा रहे। आपको दिखा देती इतना ही पानी इसके अंदर हमने डालना था। अब इसके ऊपर से हमने एक टेबलस्पून सरसों का तेल डाल दिया, साथ ही साथ आधा टेबलस्पून इसके अंदर नमक डाल दिया। ढक्कन लगा के इसको एक सीटी आने तक गैस पे पका के तैयार कर लेती। इस तरह जब तक ये पक के तैयार होता है, बाकी सामग्री आपको बता देते हैं। हमने एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, साथ ही साथ दो हरी मिर्च ली है, दस से बारह लहसुन की कलियाँ लिया और चार पीस प्याज लिया है। प्याज को हमने लंबाई में काट के तैयार कर लेना है। गैस पे हमने एक कढ़ाई रख दी, कढ़ाई गर्म हो गई, उसके अंदर एक टेबलस्पून सरसों का तेल डाल दिए और तेल डालने के बाद देखिए तेल गर्म हो गया। अब इसके अंदर जो हमने लंबाई में कटी प्याज है, प्याज को भी इसी के अंदर डाल देते, साथ साथ अदरक लहसुन हरी मिर्च को भी इसके अंदर डाल देते। डाल के अच्छी तरह से मिला लेते। इसके अंदर हमने चौथाई टेबल स्पून नमक डाल दिया। नमक डाल के सारी सामग्री को चलाते हुए करीब तीन से चार मिनट तक हमने भून के तैयार कर लेना। इस तरह देखिए भूनते हुए प्याज तैयार हो गई है। प्याज को एक प्लेट के अंदर निकाल लेती। प्याज और लहसुन अदरक को हमने इतना ही भून के तैयार करना है जब तक ये ठंडा होता है। इस तरह देखिए कटहल भी पक के तैयार हो गए। कटहल को सिर्फ एक से दो सीटी हमने लगाना है, बहुत ज़्यादा कटहल को नहीं पकाना है। अब कटहल और पानी को अलग कर लेते हैं। पानी को हमने फेंक देना और कटहल को एक प्लेट के अंदर निकाल के रख लेते हैं। कढ़ाई ले ली जिसके अंदर सब्जी को बना के तैयार करें। गैस पे कढ़ाई रख दी, कढ़ाई गर्म हो गई, इसके अंदर लगभग तीन से चार टेबलस्पून सरसों का तेल डाल दिया। तेल गर्म हो गया। अब इसके अंदर थोड़े से हमने साबुत मसाले लिए हैं, तीन से चार हमने लौंग ली है, पाँच से छः हमने काली मिर्च लिया है, दो तेज पत्ता है, एक दालचीनी का स्टिक लिया है, दो हमने इलायची ली छोटी वाली, आधा टेबलस्पून जीरा लिया है, साथ ही साथ दो प्याज हमने लंबाई में काट के लिया है। देखिए तेल गर्म हो गया, इसके अंदर हमने लौंग डाल दिया, साथ ही साथ काली मिर्च डाल दी, दालचीनी के टुकड़े को डाल दिया, दो तेज पत्ता, छोटी इलायची और जीरा को डाल दी थी। एक मिनट तक इसको भून लिया। भूनने के बाद अब जो हमने लंबाई में दो प्याज काट के रखी, इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं। चलाते हुए तीन से चार मिनट तक प्याज के साथ इन मसालों को हमने भून के तैयार करना है। प्याज को भूनते हुए करीब तीन से चार मिनट हो गया। अब इसके अंदर जो उबाल के कटहल रखा है, पूरे कटहल को डाल देते हैं। चलाते हुए इसको भून के तैयार करना है करीब तीन से चार मिनट तक। जब तक ये भून के तैयार होता है, हमने एक मिक्सी का जार ले लिया और जो प्याज अदरक हरी मिर्च लहसुन को पका के रखा था इसके अंदर डाल देते हैं। ढक्कन लगा के इसको पीस के इसकी प्यूरी बना के तैयार कर लेते हैं और इस तरह देखिए तैयार हो गए। इसको एक प्लेट के अंदर निकाल के रख लेते हैं। इसी के साथ साथ थोड़े से हमने पीसे मसाले इसके अंदर लिए। एक टेबलस्पून धनिया पाउडर लिया, आधा टेबलस्पून हल्दी पाउडर लिया है, चौथाई टेबलस्पून रेड चिली पाउडर लिया है, आधा टेबल स्पून इसके अंदर हमने Garam masala लिया है तथा आधा टेबल स्पून से कम इसके अंदर हमने नमक लिया। इसके अंदर मिर्च और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हो। देखिए कटहल भुन के तैयार हो गया। इसके अंदर आधा टेबल स्पून हमने हल्दी पाउडर डाल दिया और साथ ही साथ एक टेबल स्पून इसके अंदर हमने धनिया पाउडर डाल दिया। धनिया पाउडर डालने के बाद जो हमने नमक लिया था, नमक डाल देते हैं और साथ ही साथ लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। इन सारी सामग्री को चलाते हुए हमने भून के तैयार कर लेना है करीब दो मिनट तक। इस समय फ्लेम को हम लो रखते हैं और लो फ्लेम पे ही इसको दो मिनट तक भून के तैयार कर लेते हैं। मसाला जितना बढ़िया भून के तैयार होगा, सब्जी उतनी ही टेस्टी इसकी बन के तैयार होती है। भुनते हुए दो मिनट हो गए। अब इसके अंदर जो अपने प्याज का पेस्ट बना के रखा है, पूरी पेस्ट को इसके अंदर डाल देते, डाल के अच्छी तरह से मिला लेते हैं और मिलाने के बाद इसके अंदर Garam masala डाल देना। लेकिन Garam masala डालते समय वीडियो शूट नहीं हो पाई और इस तरह देखिए कटहल की सूखी सब्जी बन के तैयार हो गई। देखिए मसालों के साथ तीन से चार मिनट तक अपने कटहल को भून के तैयार कर लिया। अगर आप सूखी खाना पसंद करते हैं तो इस तरह सब्जी आप प्लेट के अंदर निकालिए और रोटी, पराठे या पूड़ी के साथ खाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगेगी। पर आज की सब्जी थोड़ा ग्रेवी वाली बना रहे हैं, इसलिए हमने एक कुकर ले लिया जिसके अंदर पूरी सब्जी को निकाल लेते हैं। कटहल की सब्जी आप चाहे सूखी बनाइए या फिर रसे वाली, दोनों ही सब्जी का स्वाद बहुत अच्छा होता है। लगभग ढाई सौ से तीन सौ एम एल हमने पानी का उपयोग किया था, जिसके अंदर कटहल को भूना था, उसके अंदर मसाले लगे होते, उसी के अंदर पानी को डाल के कुकर में डाल देते हैं। ढक्कन लगा के एक सीटी आने तक पका लेते हैं। देखिए कटहल की ग्रेवी वाली सब्जी बन के तैयार होगी। इस पूरी सब्जी को एक बोल के अंदर निकाल लेते हैं। अगर आप मिर्च मसाला या तेल ज़्यादा खाना पसंद करते हो तो अपने टेस्ट के हिसाब से इसके अंदर मिला लीजिए। इस तरह पूरी सब्जी को बनने में 15 से 18 मिनट का समय लगा। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएं इस तरह आपने सब्जी बनाई तो आपको कैसी लगी। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों इसको सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलना। तो कीमती समय निकाल के हमारे वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं अपनी नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। shweta paak kala, बाय दोस्तों एंड।